आज हर वेक्ती सफल होना चाहता है और इंटरनेट के कारण हां सफल लोगों के जीवन को ज़्यादा बेथर तरीके से देख पा रहे हैं इसी बज़े से ज़्यादतर लोग सफलता के केवल सपने में खोई रहते हैं और अपने काम में पीछ रहे आते हैं लेकिन सफलता उसे ही मिलती है जो लगातार काम करता रहता है अगर आप भी जीवन में सकसेस्फुल बनना चाहते हैं तो आज आपको मैं चार ऐसे मंत्र देने जा रहा हूँ जिसके विना आप सफल नहीं हो सकते याद रखिए जिन्दिगी ने आपको कुछ लिमिटेड समय दिया है और आप ये नहीं जानते कि ये कितना वाकी है हो सकता है ये कल ही समाप्थ हो जाए इसलिए आपको अपना काम पूरी सिद्ध से करना चाहिए तो दोस्तों चली विडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं उन चार मंत्रों के बारे में जिसके विना आप सफल नहीं हो सकते मंत्र नमबर एक आगे बढ़कर काम की जिम्मेदारी लें याद रखिए जिम्मेदारी एक मादर ऐसी चीज है जो कभी दी नहीं जा सकती बलगी इसे लेना पड़ता है कोई भी वेक्ती कभी भी किसी के मादे जिम्मेदारी देना नहीं चाहता क्योंकि जाद अतर समय ऐसा करने से असफलता याद लगती है इसलिए आप अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं तो बिना किसी दूसरे के इंतजार की आपको आगे बढ़ना पड़ेगा और जिम्मेदारी को सोहम उटाना पड़ेगा मंत्र नमबर दो समय की कदर करना जो वेक्ती अपने समय की कदर नहीं करता वही वेक्ती दूसरे के समय की भी कदर नहीं कर सकता अगर आपको जीवन में successful बनना है तो इसका सबसे बड़ा सूत्र है ये है कि आपको अपने और अपने सामने वाले के समय की कदर करनी होगी हर वेक्ति अपने काम के अनुसार बनता है और आपको किसी के भी समय को बरबाद नहीं करना चाहिए किनकि जो वेक्ति खुद के समय की कदर नहीं करता वे वेक्ति दूसरे के समय की भी कदर नहीं कर सकता आपको किसी भी वेक्ति के समय बरबाद नहीं करना चाहिए और इसके लिए ये जरूरी है कि आप खुद अपने समय बरबाद नहीं करें जब भी कोई बीमारी आती है तो ज़्यादतर लोग उसका सामना करने की बजाए डर कर भागने लगते हैं या अलग अलग प्रकार की मदद ढूनने लगते हैं आपको कभी भी अपने परहसानियों से भागना नहीं चाहिए बलकि उसका टथ कर सामना करना चाहिए चाहे आप किसी भी छेत्र में हो चाहे आप किसी भी परकार की परहसानियों से जूज रहे हो आपको हमेशा आगे खड़ा हो कर उसका सामना करना चाहिए अगर आप किसी की भी मदद के लिए बैटे रहेंगे तो आप परहसानी से हमेशा परहसान होते रहेंगे आपको आगे बढ़कर लड़ना पड़ेगा परिस्तिती चाहे केसी भी हो आपको न्टेट कर सामना करना पड़ेगा परिस्तिती चाहे कोई भी हो सामने चाहे कोई भी खड़ा हो जितना ज़्यादा आप लड़ेंगे आपका मन उतना ही मजबूत बनेगा और successful बनने के लिए मन की मजबूती बहुत जरूरी है मंतर नमर चार लीडर बनकर आगे आना दुनिया का सबसे बड़ा सच यही है कि हर किसी को एक नेता एक लीडर की जरूरत होती है आपको अपनी आखों के आगे जितनी जादा भीड़ देख रही है इस पूरी भीड़ में कोई नहीं चाहता कि वे आगे आकर लोगों को लीड़ करें अगर आपको successful बनना है तो यही वे जगा है जहाँ आप लोगों से अलग हो सकते हैं आपको एक नेता बनकर आगे आना पड़ेगा और लोगों का नेतरत्व करना पड़ेगा इसके लिए आपको कोई खास समय या पर किसी जगे की जरूत नहीं है आप अपने रोजबर्बरा के जीवन में खुद को आगे रखकर एक नेता की तरह ट्रीट कर सकते हैं और ये लोगों को बिसबस दिल सकते हैं कि आप उनके सही रास्ते पर उनकी सबलता तक जरूर पहुचा देंगे अगर आप एक नेता की परस्नालिटी की तरह आगे आ सकते हैं और लोगों की मदर कर सकते हैं तो आप रियल में उनकी सबलता तक पहुचा सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो से थोड़ी सी भी आपके मन में कोई जागरती पैदा हुए तो वीडियो को जरूर लाइक करें दोस्तों मैं मिलूँगा आप सेगली वीडियो में तब तक के लिए जैहन जैवारत बनने मातरा हम